नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा treatment-resistant depression के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से जो डिप्रेशन है जिसका कि इलाज दवाओं से नहीं हो पाता, उसको कैसे ट्रीट किया जाता है और उसका इलाज किस तरीके की options के थ्रू पॉसिबल हो सकता है। क्या ऐसी संभावनाएं हैं, क्या ऐसी options हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं जिनकी मदद से treatment-resistant depression को ठीक किया जा सकता है। जब हम treatment-resistant depression की बात करते हैं तो बेसिकली हमारा कहना होता है दवाओं से जो डिप्रेशन ठीक ना हो पाए, मतलब जिस डिप्रेशन का इलाज दवाओं से नहीं हो पाता हम उसे treatment-resistant depression कहते हैं। तो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर जो है वो बहुत कॉमन एक ऐसी कंडीशन है, एक डिसऑर्डर है जो करीब करीब 10 से 15% लोगों को अफेक्ट करती है। अगर हम कहें कि हर साल कितने लोग प्रभावित होते हैं तो करीब करीब किसी भी पॉपुलेशन में, मतलब कोई भी देश हो, कोई भी इलाका हो, कहीं के भी लोग हों, वहाँ के करीब 10 से 15% लोग डिप्रेशन के शिकार होंगे ही होंगे, कम से कम एक साल में अगर हम देखें, मतलब ये स्टैटिस्टिकली ऐसे बोला जाता है। हालांकि जो न्यूरोलॉजी, न्यूरोबायोलॉजी और जो साइकाइट्री है या जो फार्माकोथेरेपी या फार्माकोलॉजी जो है, इसमें बहुत सारे एडवांसमेंट हो चुके हैं, बहुत सारी तरक्की हो चुकी है, जिसमें कि देखा गया है कि मेजर डिप्रेशन को किस तरह से ठीक किया जा सकता है। हम डिप्रेशन के बारे में बहुत कुछ समझ चुके हैं, उसकी जो ब्रेन साइंस है, उसके पीछे का जो ब्रेन में जो कारण है वे हम समझ चुके हैं। पर बावजूद इन सब के बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनका इलाज हमारे पास नहीं है, बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनका इलाज दवाओं से नहीं हो पाता। ये जो सभी पेशेंट होते हैं जिनको डिप्रेशन का डायग्नोसिस मिलता है, उनको सबसे पहले दवाओं का ही इलाज दिया जाता है, दवाओं से ही उन्हें ट्रीट किया जाता है। और बहुत अच्छी एंटी डिप्रेसेंट दवाएं हैं जो डिप्रेशन के कई अलग-अलग रूपों को ट्रीट कर सकती हैं। मतलब डिप्रेशन के कई ऐसे टाइप होते हैं जिनका इलाज इन दवाओं से, एंटी डिप्रेसेंट दवाओं से हो सकता है, आसानी से और अच्छे से हो जाता है। पर 20 से 40% पेशेंट ऐसे हैं जो दवाओं पर रिस्पॉन्स नहीं देते, जिनको दवाओं से बिल्कुल भी खासा आराम नहीं मिलता। ये जो ट्रीटमेंट रेजिस्टेंट केसेस होते हैं, जिसमें हम ये कहते हैं या ये देखते हैं कि वे लोग जिनको 2 या 3 दवाओं से बिल्कुल भी आराम नहीं मिला है, मतलब पहले डॉक्टर एक दवा देगा, फिर उसके बाद कुछ दिन बाद दूसरी दवा देगा, फिर उसके बाद एक और दवा देगा। ये दवा बदल बदल कर भी जब हम देखते हैं कि ट्रीटमेंट नहीं हो पाता, सिम्टम्स में, लक्षणों में कोई फ़र्क नहीं आ पाता, तो हम उन्हें treatment-resistant depression के केसेस कहते हैं। और इस वजह से उनकी जो परेशानियां हैं, उनकी जो बीमारी है, वह कभी रिजॉल्व नहीं हो पाती, परेशानी बढ़ती जाती है और उनका डिस्ट्रेस, उनका तनाव वो दूर नहीं हो पाता और उनकी लाइफ भी अफेक्टेड रहती है, जिसे हम कहते हैं कि फंक्शनल इम्पेयरमेंट रहती है।
और इसी के साथ साथ बहुत सारा ट्रीटमेंट में खर्चा भी होता है और न जाने कितने कितने तरह की परेशानियाँ हो जाती हैं। ऐसी प्रॉब्लम्स का एक मेजर कारण होता है कि जो डिप्रेशन है वह बहुत ही हेट्रोजीनियस कंडीशन है, मतलब कई सारे अलग अलग कारणों की वजह से डिप्रेशन होता है। तो डिप्रेशन का क्योंकि एक कारण नहीं होता, इस वजह से भी दवाएँ या कोई एक पर्टिकुलर इलाज पूरी तरह से काम नहीं कर पाता। या ये कहें कि जो दवाएँ होती हैं वह दिमाग के किसी एक हिस्से में जाकर इफेक्ट डालती हैं। तो जो लोग जिनके दिमाग का वो हिस्सा प्रभावित है वे तो दवाओं से रिस्पॉन्स दे देंगे, ठीक हो जाएँगे, पर जिन लोगों के वो दिमाग के हिस्से प्रभावित होते हैं या ये कहें कि उनकी वजह से डिप्रेशन होता है, जिन पर ये दवाएँ नहीं पहुँच पाती या नहीं काम कर पाती, या जिनके दिमाग के कई अलग अलग हिस्से डिप्रेशन का कारण होते हैं और दवाएँ जो हैं वह केवल एक या दो हिस्से पर ही जा पाती हैं, बाकी हिस्सों पर नहीं जा पाती, उन लोगों को अक्सर एक ऐसा डिप्रेशन हो जाता है या वे इस तरह से डिप्रेशन से पीड़ित हो जाते हैं कि दवाएँ उनके लिए लाभकारी, फ़ायदेमंद नहीं साबित होती। तो हमें ये देखना होता है कि हम जो दवाएँ दे रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए, डिप्रेशन के इलाज के लिए, वे केवल सफिशिएंट नहीं है, काफ़ी नहीं है, पर्याप्त नहीं है। हमें कुछ और इलाज करना पड़ेगा या हमें किसी और तरह से ट्रीटमेंट को अप्रोच करना पड़ेगा, इलाज की तरफ बढ़ना पड़ेगा किसी और ढंग से, किसी और तरीके से, ताकि डिप्रेशन के लक्षणों में आराम मिले, उनको दूर किया जा सके और पेशेंट का जो वेलबींग है, उसका जो मानसिक स्वास्थ्य है, वह बेहतर किया जा सके। तो इसके लिए कुछ ऐसी अप्रोचेज़ हैं जो कि इस्तेमाल में लाई जाती हैं, जो कि डॉक्टर्स प्रयोग में लाते हैं, जिनकी मदद से treatment-resistant depression वाले केसेस में भी इलाज संभव हो जाता है, हो पाता है। ये सही है, ये बात सच है कि treatment-resistant depression वाले पेशेंट्स का भी इलाज हो सकता है, पर उसके लिए अप्रोच, टेक्निक, तरीका अलग होगा। केवल दवाओं से इलाज नहीं हो पाएगा, केवल दवाओं पर निर्भर नहीं रहा जा सकता, नहीं रहना चाहिए। तो सबसे पहला तरीका है कि हम फार्माकोथेरेपी को, मतलब दवाओं वाले इलाज को साइकोथेरेपी से कंबाइन करें। साइकोथेरेपी मतलब जिसमें साइकोलॉजिकल काउंसलिंग और साइकोलॉजिकल थेरेपीज दी जाती हैं, टॉक थेरेपीज कह सकते हैं जिन्हें, और साथ ही साथ दवाएं भी दी जाती हैं। बहुत से लोग केवल दवाओं से ही इलाज लेना पसंद करते हैं या बहुत से डॉक्टर हैं जो केवल दवाएं ही प्रिस्क्राइब करते हैं और थेरेपी को शुरू में प्रिस्क्राइब नहीं करते। तो पता चल जाता है कि दवाएं कितना असर करेंगी, करेंगी भी कि नहीं करेंगी, और जब दवाएं असर नहीं करेंगी तो थेरेपी के लिए रिकमेंड किया जाता है। पर यह एक दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि जानते हुए भी, यह बात साइंटिफिकली वैलिडेट होते हुए भी, मतलब कि यह कई शोधों में प्रूव हो चुका है, साबित हो चुका है कि कॉम्बिनेशन अगर दिया जाए हर पेशेंट को डिप्रेशन के लिए दवाओं और साइकोथेरेपी का अगर कॉम्बिनेशन दिया जाए तो अच्छा इलाज हो जाता है, जल्दी और बेहतर इलाज हो जाता है। ये जानते हुए भी बहुत सारे पेशेंट्स केवल दवाओं पर ही निर्भर रह जाते हैं, केवल दवाओं का ही ट्रीटमेंट लेते रहते हैं और साइकोथेरेपी या तो उन्हें रिकमेंड नहीं की जाती या रिकमेंड अगर कर भी दी जाती है तो भी वे लेना पसंद नहीं करते, जिसकी वजह से ट्रीटमेंट जो है वो हो नहीं पाता, सही तरीके से आगे नहीं बढ़ पाता।
तो बहुत सारे लोग या तो थेरेपी लेना पसंद नहीं करते या लेते लेते छोड़ देते हैं या कुछ समय के बाद वो दिलचस्पी नहीं दिखाते क्योंकि दवाएं लेना शायद ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। तो एक दवाओं पर निर्भरता बनी रह जाती है और कई मामलों में तो डॉक्टर खुद ही रिकमेंड नहीं करते, ये भी देखने में आता है। जबकि रिसर्चर्स और बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो जानते हैं कि सिर्फ दवाओं से या सिर्फ साइकोथेरेपी से कई पेशेंट्स का इलाज हो ही नहीं पाता, कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी होता है और कॉम्बिनेशन से ही हमेशा अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स आते हैं, मतलब लंबे समय तक बने रहने वाले रिजल्ट्स आते हैं जिनमें रिलैप्स जल्दी ना हो। इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि केवल एक ही ट्रीटमेंट ले लिया जाए, केवल मेडिसिन ले ली जाए, केवल साइकोथेरेपी ले ली जाए। कंसेंसस जो है, मतलब अगर हम कई सारे डॉक्टरों से पूछें तो ज़्यादातर डॉक्टर इस बात से रजामंदी दिखाएंगे, इस बात के लिए एग्री करेंगे कि एक ट्रीटमेंट ना दिया जाए, कॉम्बिनेशन में ट्रीटमेंट दे दिए जाएं। अगर हम एक टाइप का ट्रीटमेंट देंगे तो किसी भी टाइप का डिप्रेशन का जो पेशेंट होगा, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर या बाइपोलर डिसऑर्डर या यूनिपोलर डिप्रेशन या कुछ दूसरे टाइप के जो सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर या पोस्टपार्टम डिप्रेशन जैसे जो पेशेंट्स होते हैं, किसी भी टाइप के डिप्रेशन के पेशेंट में रिजल्ट कम आएगा अगर केवल एक ट्रीटमेंट दिया जाएगा, और अगर कॉम्बिनेशन में दिया जाएगा तो रिजल्ट अच्छा आएगा। अब होता क्या है कि साइकोथेरेपी जो है वो बहुत अलग-अलग तरीके की होती है। जैसे साइकोएनालिटिक थेरेपी होती है, कॉग्निटिव थेरेपी होती है, बिहेवियरल थेरेपी होती है, इंटरपर्सनल थेरेपी होती है, डायलेक्टिकल बिहेवियर थेरेपी होती है, स्कीमा थेरेपी होती है। ये कुछ कॉमन फॉर्म्स हैं। मैं दो के बारे में बात करूंगा, साइकोएनालिटिक और कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जो कि आमतौर पर दी जाती हैं। हालांकि साइकोएनालिटिक थेरेपी ज़्यादा नहीं दी जाती, पर यह एक बहुत कारगर, बहुत इफेक्टिव तरीका है जिससे कि डिप्रेशन का इलाज अच्छे से हो सकता है, इसलिए मैं इसको डिस्कस करूंगा। तो साइकोएनालिटिक थेरेपी में क्या होता है कि थेरेपिस्ट जो है वो पेशेंट की हेल्प करता है उसको समझने में कि उसका डिप्रेशन का नेचर कैसा है, उसको अपने अंदर के मन के जो अचेतन अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उन्हें समझने में, जानने में मदद करता है। वह किस तरह से डिप्रेस हुआ उसकी ग्रोथ में, उसकी डेवलपमेंट में, मतलब उसके पूरे जीवन में बचपन से लेकर अभी तक जो भी कारण रहे, जो भी ऐसी समस्याएं रहीं, जो भी ऐसा डेवलपमेंटल कोर्स रहा जिससे कि वह पर्सन जो है आज डिप्रेस हुआ, वो सब जाना जाता है, सबको एक्सप्लोर किया जाता है। मतलब चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टिगेट किया जाता है। और साथ ही साथ यह भी देखा जाता है कि पेशेंट का जो डिप्रेशन है वो अभी की लाइफ कंडीशन में क्यों इंपॉर्टेंट है। ये बड़ा सुन के अजीब लगेगा कि साइकोएनालिटिक साइकोथेरेपी में यह समझा जाता है कि जो डिप्रेशन के जो सिम्टम हैं वह अभी के प्रेजेंट में जो पेशेंट के हालात हैं, कंडीशन है, कॉन्फ्लिक्ट है, उसके प्रति उसका एक रिएक्शन है। इससे अच्छा, इससे बेहतर रिएक्शन वह व्यक्ति अभी दे नहीं सकता, इसलिए वो डिप्रेस्ड है। तो सिम्टम कहीं ना कहीं उसके प्रेजेंट में जो लाइफ कंडीशन है उसके स्ट्रेस को, उसके तनाव को दर्शाता है, दिखाता है। जैसे कि कोई लॉस हो जाना, किसी की डेथ हो जाना, तो अभी अगर ये पेशेंट को बहुत नुकसान हुआ, बहुत ज़्यादा उसने हानि, बहुत ज़्यादा उसने क्षति महसूस की, तो ऐसी कंडीशन में कोई भी व्यक्ति डिप्रेस होगा, कोई भी व्यक्ति डिप्रेसिव रिएक्शन देगा। ऐसी हालत में डिप्रेशन जो है वो एक बहुत स्वाभाविक सी रिएक्शन होगा, स्वाभाविक सा सिम्टम होगा। इन चीज़ों को एनालाइज और एसेस किया जाता है, इनको बारीकी से अंडरस्टैंड किया जाता है, समझा जाता है और जब एक बार यह सब समझ आ जाए तो उसके बाद नेचुरली पेशेंट जो है वह बेहतर होने लगता है। वह अपने लाइफ के बारे में, अपने पास्ट के बारे में एक ऐसी गहरी इंसाइट डेवलप कर लेता है जो उसे समझाता है, बताता है कि वह क्यों डिप्रेस्ड है, किस तरह से डिप्रेस्ड हो जाता है और उसके डिप्रेशन में किस तरह के, के फैक्टर्स हैं, स्ट्रेसेस हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं, जो उसे या तो उससे बाहर नहीं निकलने देते या उसे डिप्रेशन में बने रहने देते हैं। तो treatment-resistant depression जिसमें कि दवाएं काम ही नहीं कर रही हैं ज़्यादा, अगर हम ऐसे में अगर इस तरह की थेरेपी दें तो पेशेंट बहुत ज़्यादा रिलीव्ड हो जाता है। वह समझ जाता है अपनी कंडीशन को कि वह ऐसा क्यों हुआ और ऐसा होने के पीछे कारण क्या थे। दूसरी जो थेरेपी है वह है कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जिसमें थेरेपिस्ट जो है वो एक एक्टिव रोल प्ले करता है। मतलब वो एक टीचर की तरह काम करता है, कोच की तरह काम करता है, एक इंस्ट्रक्टर की तरह काम करता है, जिसमें पेशेंट को वो हेल्प करता है कि वह अपने जो नेगेटिव थॉट्स हैं उनको पहचाने, उनको चैलेंज करे, उन नेगेटिव थॉट पैटर्न्स को पहचान कर, समझ कर, जानकर उनको बदलने की तरफ आगे बढ़े, उनको बदलने की स्ट्रेटजीज सीखे, कॉग्निटिव स्ट्रेटजीज या बिहेवियरल स्ट्रेटजीज सीखे, समझे, अपने व्यवहार में, अपने बिहेवियर में और अपने थॉट्स में बदलाव लाए। और यह बदलाव तब आएगा जब वह नेगेटिव थॉट पैटर्न्स को पहचान कर उन्हें बदलना चाहेगा, उन्हें छोड़ना चाहेगा, उन्हें छोड़ने के लिए तैयार रहेगा। तो नेगेटिव थॉट पैटर्न्स जो हैं, जिनकी वजह से डिप्रेसिव मूड हो रहा है या डिप्रेशन चल रहा है या बना हुआ है, वे नेगेटिव थॉट पैटर्न्स किसी ना किसी वजह से पेशेंट जो है वो होल्ड करके रखता है, बनाकर रखता है। उसके पीछे पेशेंट का कोई कन्विक्शन होता है, वह मानता है ऐसे नेगेटिव थॉट्स में जिस वजह से वह डिप्रेस्ड हो जाता है। तो उसकी जो मान्यता है, उसके जो विश्वास है, उसकी जो बिलीफ है अपने बारे में, दुनिया के बारे में, जीवन के बारे में, फ्यूचर के बारे में, उसके जो बिलीफ्स हैं उन्हें बदला जाता है, उसकी सोच को, उसकी धारणाओं को बदला जाता है। तो ऐसी सोच जब बदल जाती है उसके बाद नेचुरली डिप्रेशन धीरे-धीरे चला जाता है, क्योंकि डिप्रेशन टिका ही इसलिए था क्योंकि नेगेटिव थॉट पैटर्न्स थे, और डिप्रेशन चला गया क्योंकि अब वो नेगेटिव थॉट पैटर्न्स ही नहीं है। तो विचारों को बदला जाता है और विचारों में क्या गड़बड़ है उसे आइडेंटिफाई किया जाता है। कहीं ना कहीं जड़ में, रूट में देखा जाता है कि पेशेंट की जो नेगेटिव सोच है उसके कारण क्या है और साथ ही साथ वह उन्हें क्यों होल्ड किए रहता है, किस तरह से बनाए रखता है। एक बार यह समझ में आ जाए तो उन्हें बदलने के लिए स्ट्रेटजी बताई जाती है, सिखाया जाता है, समझाया जाता है और धीरे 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 ट्रायल एंड एरर करके धीरे धीरे अलग अलग सिचुएशंस में उनकी प्रैक्टिस करके अपनी सोच को, अपने व्यवहार को बदल लिया जाता है, जिससे कि व्यक्ति जो है वह डिप्रेशन से बाहर आ जाता है।
जैसा कि दवाओं के साथ होता है वैसा ही साइकोथेरेपी में भी कुछ पेशेंट्स साइकोएनालिटिक थेरेपी पे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, कुछ पेशेंट्स सीबीटी पे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, कुछ पेशेंट्स दोनों पर अच्छा रिस्पॉन्स दे देंगे, तो कुछ पेशेंट्स ऐसे भी हैं जो इन दोनों में से किसी पर भी रिस्पॉन्स नहीं देते। तो उस केस में या तो हम कोई और काउंसलिंग अप्रोच यूज़ कर सकते हैं, कोई और थेरेप्यूटिक अप्रोच यूज़ कर सकते हैं, या कई बार ऐसा भी होता है कि फैमिली थेरेपी करनी ज़रूरी हो जाती है। फैमिली को इन्वॉल्व करना ट्रीटमेंट में बहुत ज़रूरी हो जाता है और तभी कई बार ट्रीटमेंट आगे बढ़ पाता है जब हम फैमिली को इन्वॉल्व करें। तो कई सारे फैक्टर्स हैं जिससे कि अगर हम ढंग से वर्क करें, ढंग से अगर उन पर फोकस करके आगे बढ़ें, ढंग से पेशेंट का ट्रीटमेंट करें जिसमें कि पेशेंट जो है वो रेगुलर सेशंस ले और थेरेपिस्ट भी स्किल्ड हो, थेरेपिस्ट भी जानता हो कि वह क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे उसको करना है, तो वह किसी ना किसी तरह से पेशेंट को सीबीटी या साइकोएनालिटिक थेरेपी या फिर किसी दूसरी थेरेपी से बाहर ला सकता है, डिप्रेशन को क्योर कर सकता है। माइल्ड या जो मॉडरेट केसेस होते हैं, मतलब माइल्ड और मॉडरेट डिप्रेशन के जो लेवल वाले जो केसेस होते हैं, उनमें कॉम्बिनेशन को यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, थेरेपी और मेडिकेशन के कॉम्बिनेशन को। तो ना ही हम केवल माइल्ड वाले केस में भी केवल दवाएँ दें, ऐसा ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, उसमें भी थेरेपी देना ज़रूरी है, साथ ही साथ मॉडरेट केसेस में भी थेरेपी देना ज़रूरी है। या सिर्फ थेरेपी दें, ऐसा भी सही नहीं है, क्योंकि सिर्फ थेरेपी से पेशेंट में ताकत नहीं आएगी, मोटिवेशन नहीं आएगी और वह जल्दी असर भी नहीं देख पाएगा और वह बहुत सारे जो मेडिसिन से जो इफेक्ट हैं वो ला नहीं पाएगा, जिसकी वजह से उसकी ताकत कम रहेगी और वो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक थेरेपी में वर्क कर नहीं पाएगा, डीमोटिवेटेड होकर थेरेपी छोड़ देगा। दूसरी ट्रीटमेंट अप्रोच आती है ट्रांसक्रेनियल मैग्नेटिक स्टिमुलेशन TMS। ये बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है, बहुत इफेक्टिव है और बहुत ज़्यादा आजकल देखी जाती है कि साइकेट्रिस्ट जो हैं वे इसे इम्प्लीमेंट करते हैं। ये रिलेटिवली नया प्रोसीजर है जिसको 12 साल पहले ही 2008 में अप्रूव किया गया था। Food and drug administration FDA जो है अमेरिका की ऑर्गेनाइजेशन, उसने इसे अप्रूव किया था और केवल डिप्रेशन के ट्रीटमेंट के लिए ही अभी तक इसको अप्रूवल मिला है। Johns Hopkins University department of psychiatry and behavioural sciences जो है वह टीएमएस को इस तरीके से डिस्क्राइब करता है, इस तरह से उसकी एक्सप्लेनेशन देता है कि टीएमएस जो है वो एक नॉन इन्वेजिव मेथड है, मतलब दिमाग के अंदर जाके कुछ नहीं किया जा रहा, दिमाग के ऊपर से दिमाग को बदलने की कोशिश की जा रही है, जिसमें ब्रेन को स्टिमुलेशन दिया जाता है, अंदर से नहीं, किसी केमिकल या किसी मशीन या किसी सर्जरी के थ्रू नहीं, जबकि इसमें ब्रेन को स्टिमुलेट किया जाता है, ब्रेन को उत्तेजित किया जाता है, पर एक ऐसी डिवाइस जो कि सर के ऊपर रखी जाती है जिसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकलती है। और ये क्या करता है, इसके अंदर एक इंसुलेटेड कॉइल होती है जो कि स्कैल्प के ऊपर, सर के ऊपर रखी जाती है और ये उस जगह रखी जाती है, ब्रेन के ऐसे एरिया के ऊपर रखी जाती है जिसमें कि ऐसा देखा गया है कि डिप्रेशन का कारण मौजूद होता है, वे केमिकल, वे बदलाव मौजूद होते हैं जिनकी वजह से डिप्रेशन है।
तो अगर हम उसी हिस्से पर रखेंगे जिसकी वजह से डिप्रेशन होता है, तभी ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो है वह उस हिस्से में जाकर उत्तेजित करेगी दिमाग को और डिप्रेशन का ट्रीटमेंट पॉसिबल हो पाएगा। तो ये जो कॉइल है ये क्या करती है, छोटे छोटे मैग्नेटिक पल्स जनरेट करती है छोटी छोटी देर के लिए, जो कि बड़े आसानी से और बिना किसी दर्द के, बिना किसी परेशानी के सर से, मतलब हमारा सर, उसके अंदर जो हमारी हड्डी है, स्कल है, और उससे दिमाग के अंदर जो है वो पेनिट्रेट कर जाती है, चली जाती है। फिर ये रेडिएशन जब जाती है तो फिर ये ब्रेन के उन हिस्सों में चली जाती है जहां डिप्रेशन होता है या जिसके कारण डिप्रेशन होता है, या ये कहें कि वहां के केमिकल और दूसरे कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस की वजह से, मतलब न्यूरॉन्स कनेक्टिविटी और उनके जो बीच के जो कम्युनिकेशन है, कनेक्शन है, उनमें बदलाव की वजह से डिप्रेशन होता है। तो ये मैग्नेटिक पल्स वहां तक पहुंचता है। फिर जब ये पल्सेस, मैग्नेटिक पल्सेस जब बार बार लगातार दी जाती हैं, जिस वजह से इसको कहा जाता है कि रिपीटेटिव ट्रांसक्रेनियल मैग्नेटिक स्टिमुलेशन, मतलब rTMS ऐसा कहा जाता है। जब ये बार बार सक्सेशन में एक के बाद एक दी जाती है तो उससे लॉन्ग लास्टिंग चेंजेस आते हैं, लंबे समय तक पेशेंट जो है वह रिकवर्ड रहता है, या ये कहें कि पेशेंट बहुत जल्दी रिकवर भी हो जाता है और फिर वो रिकवरी लंबे टाइम तक बनी भी रह जाती है। कुछ ही सेशंस में कुछ ही सेशंस में पेशेंट जो है वह रिकवर हो जाता है और यह रिकवरी कम से कम एक साल तक तो बनी ही रहती है। ब्रेन की जो एक्टिविटी है वह इतनी अच्छी हो जाती है, इतनी इंप्रूव हो जाती है कि पेशेंट डिप्रेस नहीं रहता, पेशेंट को फिर डिप्रेशन नहीं होता। ऐसे पेशेंट जिनका दवाई से कोई फ़र्क नहीं आया, जिनमें डिप्रेशन के सिम्टम दवाओं से कम नहीं हुए, ऐसे पेशेंट में से कम से कम 50 से 60 प्रतिशत लोग ऐसे होते हैं जो कि टीएमएस से या ये कहें कि rtms से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे देते हैं और बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। टीएमएस एक बहुत ही सेफ, बहुत ही इफेक्टिव ऑप्शन है ट्रीटमेंट रेजिस्टेंट डिप्रेशन के इलाज के लिए, जिसका जो इफेक्ट है वह बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लंबे समय तक बने रहने वाला है और लाइफ के कई कई एरियाज तक इफेक्ट आता है इसका। सिर्फ डिप्रेस्ड मूड कम नहीं होगा, पर्सन की थिंकिंग भी पॉजिटिव हो जाएगी, उसके अंदर से सुसाइडल थॉट भी कम हो जाएंगी, वह व्यक्ति ज़्यादा लाइफ को एंजॉय करने लगेगा, मोटिवेटेड हो जाएगा और अपने फ्यूचर के बारे में बहुत सकारात्मक ढंग से सोचने लगेगा। तीसरी एक ऑप्शन आती है इलेक्ट्रोकॉन्वुल्सिव थेरेपी, मतलब ECT। ECT सबसे पुराना ट्रीटमेंट है साइकेट्री में, या ये कहें कि वन ऑफ द ओल्डेस्ट है और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। 1930 के दशक में एक इटली के साइकेट्रिस्ट थे यूगो सेरलेटी, उन्होंने इसे ईजाद किया था, इस टेक्निक को, ect को, जिसमें उन्होंने पेशेंट्स के दिमाग के जो फ्रंटल एरिया है, जो हमारे माथे के पीछे या माथे के ऊपर का जो हिस्सा होता है, उसमें उन्होंने इलेक्ट्रिक करंट डालकर सीजर इंड्यूस किए थे। सीजर मतलब दौरे। तो दौरे लाकर उनके दिमाग के अंदर उन्होंने उनका इलाज किया था, उनको ठीक किया था। ये दौरे वैसे ही होते हैं जैसे एपिलेप्सी में होते हैं, जिन पेशेंट्स को दिमाग के दौरे पड़ते हैं उसी टाइप के दौरे इंड्यूस किए जाते हैं, पैदा किए जाते हैं।
बहुत थोड़ी देर के लिए यह ट्रीटमेंट दिया जाता है, मतलब कुछ ही मिनट्स तक ect का एक सेशन चलता है, पर एक हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार ये दिया जाता है और कुछ हफ्तों तक ये ट्रीटमेंट जारी रखना पड़ता है। फिर उसके बाद मेंटेनेंस थेरेपी दी जाती है, मतलब उसके बाद दवाएं दे दी जाएंगी, काउंसलिंग कर दी जाएगी, थेरेपी कर दी जाएगी, पर शुरू के कुछ हफ्तों तक हर हफ्ते दो से तीन बार पाँच पाँच दस दस मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए यह ect के झटके, ect का ट्रीटमेंट दिया जाता है। ये जो ect होता है ये दिमाग के किसी एक हिस्से में या दोनों हिस्सों में दिया जा सकता है और यह बहुत ही ट्रेंड साइकाइट्रिस्ट के द्वारा ही दिया जाता है। साथ ही साथ यह बहुत कम लोगों को दिया जाता है। फिल्मों में, मीडिया में या ये कहें कि आमतौर पर लोगों में जो धारणा है वह ये है कि जो ect है वह बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही भयानक है, बहुत ही घातक है। पर जो शोध बताते हैं वे कहते हैं कि ect जो है वो एक सेफ प्रोसीजर है, पेनलेस प्रोसीजर है, दर्द नहीं होता क्योंकि पेशेंट को एनेस्थीसिया देकर यह ट्रीटमेंट किया जाता है और साथ ही साथ वेल टॉलरेटेड प्रोसीजर होता है, मतलब पेशेंट उसको टॉलरेट कर लेता है, उसके कुछ बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स नहीं आते। हालांकि ये धारणा भी थोड़ी बहुत गलत है कि इसके बिल्कुल साइड इफेक्ट्स नहीं आएंगे, क्योंकि कई मामलों में देखा जाता है कि दिमाग जो है वो डैमेज हो जाता है, दिमाग के कुछ हिस्से जो हैं वे ठीक ठाक काम नहीं कर पाते, कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट्स सिम्टम्स पेशेंट को आते ही हैं देखने में ecit के बाद। हाँ, कुछ मामलों में वो थोड़े टाइम तक रहते हैं, कुछ मामलों में वो लंबे टाइम तक बने रहते हैं, पर ज़्यादातर मामलों में थोड़े टाइम तक ही बने रहते हैं ये साइड इफेक्ट्स। कई जगहों पर तो ect ट्रीटमेंट को बैन कर दिया जा चुका है, पर पूरी तरह से यह ट्रीटमेंट बैन नहीं हुआ है। देश के या दुनिया के कई हिस्सों में आज भी ecit दिया जाता है। और ये कहना कि बहुत रेयरली दिया जाता है, ये कहना गलत है। बहुत से पेशेंट्स को ecit दिया जाता है और कई लोग जिनमें बहुत ज़्यादा सुसाइडल थॉट्स आ रही हों, बहुत ज़्यादा उनको मेनिया हो गया हो, बाइपोलर डिसऑर्डर के जो पेशेंट होते हैं जिनमें एक्यूट मेनिया हुआ हो, अचानक से बहुत ज़्यादा सिम्टम्स पेशेंट जब दिखा रहा हो, या साथ ही साथ जब लीदल कैटेटोनिया हो, मतलब कैटेटोनिक सिम्टम्स हो, कैटेटोनिया भी एक तरीके की बीमारी होती है, लक्षण होते हैं, उन केसेस में तो सबसे पहले ecit ही दिया जाता है। ट्रीटमेंट रेजिस्टेंट जो डिप्रेशन है उसके लिए इसे गोल्ड स्टैंडर्ड भी माना जा सकता है, क्योंकि 70 से 90% पेशेंट इसको रिस्पॉन्स देते हैं। और आज भी बहुत सारे ऐसे साइकाइट्रिस्ट हैं, रिहेबिलिटेशन में काम करने वाले ऐसे बहुत सारे साइकाइट्रिस्ट हैं जो देखते हैं कि पेशेंट जो है वह ट्रीटमेंट से रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है, परेशान है, बार बार उसके डिप्रेशन के जो सिम्टम्स हैं वह बने हुए हैं, जाते नहीं हैं, थोड़ा सा रिलीफ आता है पर पेशेंट की ओवरऑल कंडीशन बहुत ही वर्स बनी रहती है। उस केस में ecit दिया जाता है और कई जगहों पर तो एक कॉमनली दिया जाता है, खासकर डेवलपिंग नेशंस में, हिंदुस्तान, एशिया जैसे, अफ्रीका जैसे देशों में तो ये बहुत ज़्यादा दिया जाता है। हालांकि इसके बारे में बहुत खुलकर चर्चा होती नहीं है, इसके बारे में खुलकर बहुत ज़्यादा डिस्कस किया नहीं जाता, पर यह दिया जाता है। इस ecit ट्रीटमेंट के बारे में मैं किसी और वीडियो में थोड़ा और विस्तार से बात करूंगा, इसके साइड इफ़ेक्ट्स और इसके जो नेगेटिव पॉजिटिव फाइंडिंग्स हैं उसके बारे में मैं कभी किसी और वीडियो में विस्तार से बात करूंगा कि इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वे किस तरह के होते हैं, कितने बड़े इफ़ेक्ट्स आते हैं, कितने लंबे समय तक बने रहते हैं और क्या ये सेफ प्रोसीजर है, क्या इससे डैमेज होती है ब्रेन को, इस बारे में मैं कभी और बात करूंगा।
अगला ट्रीटमेंट अप्रोच आता है केटामाइन या कीटामाइन। कीटामाइन जो है वो एक बहुत ही मॉडर्न ट्रीटमेंट है, बहुत लेटेस्ट ट्रीटमेंट है, सबसे लेटेस्ट ट्रीटमेंट है कीटामाइन का, सबसे नया और सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग ट्रीटमेंट भी है। हालांकि कीटामाइन को वैसे तो एनेस्थेटिक मेडिसिन के तौर पे यूज़ किया जाता है या एक ऐसा केमिकल है जो एनेस्थीसिया लाता है, पर कुछ समय से इसको देखा जा रहा है, इसके प्रभावों को देखा जा रहा है मेजर डिप्रेशन के ट्रीटमेंट में। एक ऐसा एक ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट के तौर पे इसको समझा गया है, देखा गया है कि कैसे ये मेजर डिप्रेशन के सिम्टम्स को, पेशेंट्स को, खासकर वो जो ट्रीटमेंट रेजिस्टेंट हैं उनको कैसे ये ठीक कर सकता है, कैसे ये केमिकल जो है उनमें लंबे अच्छे प्रभाव ला सकता है। इसके बारे में बहुत सारे शोध हुए हैं, बहुत सारे रिसर्च हुए हैं और बहुत अच्छी पॉजिटिव फाइंडिंग्स भी देखने में आई हैं। दो तरीके के ऐसे कीटामाइन हैं जो यूज़ किए जाते हैं ट्रीटमेंट रेजिस्टेंट केसेस में। पहला होता है रेसेमिक कीटामाइन, जो कि ब्लड स्ट्रीम में मतलब खून में दे दिया जाता है, जो कि ज़्यादातर उसी तरह से दिया जाता है, सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला यही वाला कीटामाइन है। या ये कहें कि इसे हम इंट्रावेनस कीटामाइन भी कह सकते हैं, आईवी कीटामाइन है। इसके अंदर दो तरीके के मॉलिक्यूल्स हैं, या ये कहें कि मिरर इमेज मॉलिक्यूल होते हैं जिन्हें आर और एस कीटामाइन कहा जाता है। ये उनका केमिकल नेचर, केमिकल स्ट्रक्चर उस पर डिपेंड करता है, ये जो नाम दिए गए हैं। इस केमिकल को, रेसमिक कीटामाइन को बहुत पहले एक एनेस्थेटिक एजेंट, मतलब एक एनेस्थीसिया के यूज़ में तो इसे अप्रूव कर दिया गया था एफडीए द्वारा, पर डिप्रेशन के ट्रीटमेंट में इसे अप्रूवल नहीं मिला है और ये ऑफ लेबल के तौर पे ही ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। मतलब सिर्फ इसलिए क्योंकि कीटामाइन को अप्रूवल मिल चुका है, इसी वजह से इसको यूज़ किया जाता है, या ये कहें कि दूसरे वाले कीटामाइन को अप्रूवल मिल चुका है, इसे नहीं मिला है, पर इसे ऑफ लेबल ट्रीटमेंट के तौर पे यूज़ कर लिया जाता है। और दूसरा जो है जिसे अप्रूवल मिला है 2019 में मार्च में, जिसे एस केटामाइन कहते हैं या जिसका ब्रांड नेम है स्प्रावेटो, जिसे एफडीए ने अप्रूवल किया था, उसको नेजल स्प्रे के तौर पे दिया जाता है। इसमें एस मॉलिक्यूल होता है कीटामाइन का। तो पिछले वाले में तो रेसमिक वाले में तो आर और एस दोनों केमिकल होते हैं, दोनों वाले मॉलिक्यूल होते हैं, इसमें सिर्फ एस मॉलिक्यूल होता है और ये नाक के थ्रू स्प्रे की फॉर्म में दिया जाता है, नेजल स्प्रे। इसे एफडीए ने अप्रूव कर दिया। तो कीटामाइन अप्रूवल मिल चुका है उसको पिछले साल मार्च 2019 में, पर मेनली जो अप्रूवल मिला है वो एस केटामाइन को मिला है, स्प्रेवेटो को मिला है। कीटामाइन का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है एंटी डिप्रेसेंट दवाओं के मुकाबले वो ये है कि रैपिड एक्टिंग है, एकदम असर लाता है। जो ट्रेडिशनल एंटी डिप्रेसेंट होती हैं जैसे एसएसआरआई हो गई, लिथियम हो गया, या इस तरीके की जो दवाएं होती हैं मूड स्टेबलाइजर वगैरह, साथ ही साथ जो साइकोथेरेपी है, इनफैक्ट टीएमएस और ect भी जो होती हैं, ये सब असर लाने में हफ्ते लगा देती हैं, कई कई हफ्ते लग जाते हैं इनको बेनिफिट लाने में, इनका असर आने में। पर कीटामाइन जो है वो कुछ ही घंटों में फर्क ले आता है। डिप्रेस्ड मूड को, खासकर कि सुसाइडल आइडिएशन को तो कुछ ही घंटों में ठीक कर देता है ये। इमरजेंसी साइकेट्री में जहां एकदम एक्यूट केसेस को एडमिट किया जाता है, जिनको एकदम कोई ना कोई प्रोसीजर से कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है, जिनके सिम्टम्स को बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से रेगुलेट करना, कंट्रोल करना बहुत आवश्यक होता है, वहाँ पर तो इसका यूज़ सबसे अच्छा है, सबसे ज़रूरी है और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। बस एक गड़बड़ है कि कीटामाइन जो है वो एडिक्टिव है, तो आमतौर पे जैसे बाकी एंटी डिप्रेसेंट दवाएं दी जाती हैं, इसको नहीं उस तरह से दिया जा सकता। इसको एडमिनिस्टर करने के लिए बहुत स्ट्रिक्ट कंडीशंस, बहुत ही स्ट्रिक्ट पैरामीटर्स होते हैं। कुछ ही डॉक्टर इसको कर सकते हैं। पूरी दुनिया में इसको कुछ ही हॉस्पिटल्स में यूज़ किया जा रहा है, हर जगह इसको अवेलेबल नहीं कराया गया है, खासकर कि अमेरिका में और कुछ दूसरे देशों में ही इसको यूज़ किया जा रहा है। और बहुत ध्यान से, बहुत स्पेसिफिक चीज़ों को ध्यान में रखकर ही इसे एडमिनिस्टर किया जा रहा है, क्योंकि इसका एडिक्शन का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा है। खासकर जिन पेशेंट्स में पहले सब्सटेंस अब्यूज़ की हिस्ट्री रही है, अल्कोहल ड्रग लेने की आदत रही है, उसमें तो इसे यूज़ करना वैसे ही बड़ा मुश्किल होता है। ध्यान रखा जाता है कि उन पेशेंट्स में ना किया जाए या इसकी ज़रूरत ना पड़े, अवॉइड किया जाता है उस केस में इसको। तो बड़ी सारी सावधानियां रखकर ही कोई डॉक्टर, कोई साइकेट्रिस्ट इसे रिकमेंड करता है या इसको एडमिनिस्टर करता है। इसके बारे में पूरी गाइडलाइंस जो है वो लास्ट ईयर रिलीज़ की गई हैं एफडीए द्वारा, और कई सारी जो अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एसोसिएशंस हैं, उन्होंने इसके बारे में गाइडलाइंस इशू की हैं कि कैसे इसको एडमिनिस्टर करना है, कौन कर सकता है, कितने सेशंस में करना है, कितनी डोज में करना है, इसके बारे में सारी गाइडलाइंस आ चुकी हैं। साइकेट्री में कीटामाइन का जो यूज़ है वो अभी नया है, अभी अभी इसके इफेक्ट्स जो हैं वो देखे जा रहे हैं, कुछ ही स्टडीज़ हुई हैं, कुछ ही बीमारियों में इस पर शोध किया गया है। बहुत सारी और स्टडीज़ हैं जिनकी ज़रूरत है जिससे कि इसकी इफेक्टिवनेस को देखा जा सके और यह समझा जा सके कि इसके किस किस तरह के साइड इफेक्ट्स होते हैं, किस तरह के साइड इफेक्ट्स कीटामाइन ला सकती है जब इसको डिप्रेशन के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ इसकी एफिकेसी को भी स्टडी करना ज़रूरी है कि कितने लंबे समय तक इसके इफेक्ट्स बने रहते हैं, किस तरह के पेशेंट्स में हम ये दे सकते हैं, किन कंडीशंस का ध्यान रखना ज़रूरी है कि कब इसे दिया जाए, कब इसे ना दिया जाए। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखने की हैं जिसके बारे में अभी स्टडीज़ होनी ज़रूरी हैं, हो रही हैं, होती रहेंगी। पर यह बात सही है कि treatment-resistant depression में कीटामाइन बहुत इफेक्टिव है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स लाता है और बेहद नया ट्रीटमेंट है। तो अब हम इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं और अगर हम देखें कि हमने कुछ options कंसिडर की, कुछ options पर हमने बात की, treatment-resistant depression को कैसे ठीक किया जा सकता है इसके बारे में। एक बहुत ही ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है treatment-resistant depression, बहुत ज़्यादा इसके जो हैं पेशेंट्स देखने में आते हैं और ये डिप्रेशन में किसी भी दूसरे ट्रीटमेंट से जब ठीक नहीं हो पाते हैं तो इनके जो options हैं उसको कई तरह से एक्सप्लोर करना ज़रूरी होता है। कई तरह से देखा जाता है कि कैसे ऐसे पेशेंट्स को रिलीफ दिया जा सके, हेल्प किया जा सके। इम्पेयरमेंट जो होती है डिप्रेशन की वो बहुत ज़्यादा होती है इन लोगों में, सफरिंग इनकी बहुत ज़्यादा होती है, लंबे समय तक बनी रहती है। हालांकि ये अच्छी बात है कि हमारे पास बहुत सारे ट्रीटमेंट options अवेलेबल हैं treatment-resistant depression के लिए। साइकेट्री में, साइकोलॉजी में बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिससे कि treatment-resistant depression को ठीक किया जा सकता है।
खासकर कि कॉम्बिनेशन में ही ट्रीटमेंट दिया जाना सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड होता है। जो एंटी डिप्रेसेंट दवाएं हैं वे सभी पेशेंट्स में काम नहीं करती, ये एक बहुत माना हुआ फैक्ट है, डॉक्टर्स भी जानते हैं, पेशेंट्स भी जानते हैं। तो ये कोई बहुत अनकॉमन चीज़ नहीं है, बहुत विरली चीज़ नहीं है कि पेशेंट के ऊपर दवाओं का असर नहीं आएगा, डिप्रेशन की दवाओं का। ये आमतौर पर देखा जा सकता है। 20 से 40% पेशेंट बहुत ज़्यादा नंबर है, बहुत बड़ा नंबर है। हज़ारों की संख्या में अगर देखा जाए जिन लोगों को डिप्रेशन है और वो दवाओं का इलाज ले रहे हैं, तो ये 20 से 40% तो बहुत ही बड़ा नंबर हो जाएगा। पर फिर भी दवाओं के अलावा भी, खासकर जो हमारे पास जो एंटी डिप्रेसेंट दवाएं हैं उनके अलावा भी ट्रीटमेंट ऑप्शंस पॉसिबल हैं और उन लोगों का ट्रीटमेंट किया जा सकता है अगर वे सही तरीके से नॉलेज ले लें, सही तरीके से ज्ञान ले लें, डॉक्टर से पूछें कि किस किस तरीके के ऑप्शंस अवेलेबल हैं और कैसे वो इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं, कैसे वो इन ट्रीटमेंट्स को ले सकते हैं। क्योंकि कुछ ट्रीटमेंट तो हर जगह अवेलेबल होंगे जैसे कि साइकोथेरेपी, पर कुछ ट्रीटमेंट हर जगह अवेलेबल नहीं होंगे जैसे कि ECT, TMS, ketamine. Ketamine तो अभी इंडिया में आया भी नहीं है, या ये कहें कि इंडिया में तो अभी इसको अप्लाई किया भी नहीं जाता है, इसको इम्प्लीमेंट किया भी नहीं जाता है। हालांकि केटामाइन इंडिया में अवेलेबल है एनेस्थीसिया और बाकी चीज़ों के लिए, पर डिप्रेशन के ट्रीटमेंट के लिए इसे अभी यूज़ नहीं किया जा रहा है। हाँ, कुछ हॉस्पिटल शायद यूज़ कर रहे होंगे जैसे कि निमहेंस हो गए या कोई एम्स हो गए या कोई मैक्स या फोर्टिस वाले कोई हॉस्पिटल होंगे जहाँ शायद इसको यूज़ किया जा रहा हो, पर आमतौर पे इसको यूज़ नहीं किया जा रहा है। तो डॉक्टर्स आमतौर पे केटामाइन तो रिकमेंड करेंगे नहीं, किसी किसी जगह पर मिलेगा। साथ ही साथ एंटी डिप्रेसेंट दवाएं साइकोथेरेपी के कॉम्बिनेशन में ली जाएँ तो वो बहुत कॉमनली अवेलेबल है और आसानी से उनसे एक अच्छा और एक लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट मिल सकता है, अवेलेबल हो सकता है। एक अच्छा ट्रीटमेंट इफेक्ट लाया जा सकता है केवल मेडिसिन और साइकोथेरेपी के कॉम्बिनेशन से। और किसी किसी केस में जब बहुत मुश्किल हो रहा है तो टीएमएस या ect जैसे केसेस को भी कंसिडर किया जा सकता है। ect एक इमरजेंसी ट्रीटमेंट की तरह यूज़ किया जाता है। टीएमएस बहुत लंबे समय से चलता है, डिप्रेशन में अक्सर यूज़ किया जाता है या जब सिम्टम्स की सिवियरिटी बहुत ज़्यादा हो तब। तो ऐसे अगर हम अलग अलग केसेस को देखें तो डॉक्टर्स जब ये डिसाइड करते हैं, डॉक्टर्स जब पूरा असेस करते हैं, जानते हैं, जांचते हैं, तब वे निर्णय लेते हैं कि किस टाइप के पेशेंट को किस टाइप के ट्रीटमेंट के लिए रिकमेंड किया जाए। तो ये ऑप्शंस आप खुद एक्सप्लोर ना करें, खुद ना जाए किसी हॉस्पिटल में और बोलें कि मुझे ect चाहिए या मुझे टीएमएस चाहिए। ये डॉक्टर डिसाइड करेगा। डॉक्टर पता करेगा कि हाँ, आपका जो डिप्रेशन है वह treatment-resistant depression है, इसलिए ऑल्टरनेटिव options को अब कंसिडर किया जाना चाहिए और वो आपको रिकमेंड करेगा। फिर आप किसी अप्रोप्रिएट जगह से जाकर उसे ले सकते हैं। तो ये वीडियो अब मैं यहीं समाप्त करता हूँ। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, आपको ये जानकारी काम आएगी और आपको आगे अपने ट्रीटमेंट में डायरेक्शन लेने में हेल्प करेगी। ऐसी ही और वीडियोस की जानकारी के लिए, ऐसी ही मेरी और वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर ऐसी मैं और भी बहुत सारी यूज़फुल जानकारी आपको देता रहता हूँ, देता रहूँगा, जिससे कि आपको अपने ट्रीटमेंट में आगे सही दिशा ढूंढने में मदद मिलेगी, आपको हेल्प मिलेगी और आप बेहतर तरीके से अपना इलाज करवा पाएंगे, ढूंढ पाएंगे। वीडियो लाइक करें अगर आपको पसंद आया हो, यह जानकारी आपको फ़ायदा देगी अगर तो। कमेंट करें, अपने व्यूज़ बताएं, अपने क्वेश्चंस पूछें, मैं आंसर करूंगा, मैं रिप्लाई करूंगा। साथ ही साथ किसी ज़रूरतमंद के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें या सोशल मीडिया पर शेयर करें ताकि जिसको ज़रूरत होगी वह इसे देख लेगा। धन्यवाद।